हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज की वीडियो में। सो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DSSSB 2024 vacancies के बारे में, जिसका डिटेल्ड जो एडवर्टीजमेंट है वो कल हमें देखने को मिल चुका है। और इसके साथ साथ बहुत सारे सब्जेक्ट्स के अंदर सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेकर के आप लोगों को थोड़ा कन्फ्यूजन है। जो भी आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है रिगार्डिंग this vacancy और the regarding the eligibility criteria, तो उन चीज़ों के बारे में I will be talking about in this video. So make sure that you watch this video till the end. And बात करते हैं एक एक करके सारी चीज़ों के बारे में। यहाँ पर मैं पेपर का पैटर्न डिस्कस नहीं कर रही हूँ, इसका एक सेपरेट वीडियो मैं बहुत जल्दी बनाऊँगी based on your latest exam pattern कि क्या आपका पूछा जाएगा। और आज केवल हम लोग इस वैकेंसी में जो पोस्ट है उसका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन और एलिजिबिलिटी को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं कि कौन-कौन इसमें फॉर्म फिल कर सकता है। ठीक है, तो चलिए फिर करते हैं वीडियो की शुरुआत। सबसे पहले यहाँ पर फॉर्म फिलिंग की प्रक्रिया आपका आठ दो यानी एट फरवरी से लेकर के आपका आठ मार्च तक एक महीने के लिए ये जो फॉर्म फिलिंग की प्रक्रिया है वो यहाँ पे स्टार्ट हो जाएंगी। इस वैकेंसी में कोई भी कैंडिडेट अदर स्टेट का है, कोई भी ऑल ओवर इंडिया से कोई भी कैंडिडेट है जो अगर जिसकी डिग्री है यहाँ पे, जो एलिजिबल है, तो आप सब लोग फॉर्म फिल कर सकते हैं। दिल्ली की वैकेंसी है, दिल्ली में जॉब होगा, आप लोगों का एग्ज़ाम भी दिल्ली में होगा यहाँ पे। और ये एक परमानेंट वैकेंसी है, कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे नहीं होती है। इस एग्ज़ाम में कोई भी इंटरव्यू आपका नहीं है, ये आपका सीधा आपको एक एग्ज़ाम देना है और जो डायरेक्ट जॉब है वो यहाँ पे परमानेंट बेसिस पे होती है। ठीक है, तो अगर आप एलिजिबल हैं तो definitely you should apply for these post. अब बात करते हैं असेंशियल क्वालिफिकेशन जो सबके लिए मैंडेटरी है, सबके लिए इंपॉर्टेंट है, उसके बाद मैं सब्जेक्ट्स की बात करूंगी। सबसे पहले आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, आपका डिग्री जो है यानी कि जिसको ग्रेजुएशन बोला जाता है, आपका अंडर ग्रेजुएशन मतलब जो भी आपका ग्रेजुएशन रहा वो आपका 45% होना चाहिए। 45% में काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं रिगार्डिंग दी परसेंटेज की हमें टोटल लाना है, एग्रीगेट लाना है या हमें उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अंदर 45 लाना है। तो देखो, सब्जेक्ट का क्राइटेरिया कुछ भी स्पेसिफिक नहीं है, आप लोगों का एग्रीगेट इन टोटल जो परसेंटेज आपका अगर आया तो आप एलिजिबल यहाँ पे हो जाएंगे। तो टोटल मांग रहा है यहाँ पे 45, not in specific subject. Okay, फिर उसके बाद 45% मान लीजिए किसी का 45 नहीं है तो यहाँ पे रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। तीन शर्त है, तीन क्राइटेरिया है जहाँ पे आप लोगों को 45 में भी 5% का रिलैक्सेशन मिलता है। तो ये क्राइटेरिया है। पहला, अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, मान लीजिए आप TGT एसएसटी से करना चाहते हो और आ, आपका किसी विषय में अगर पोस्ट ग्रेजुएशन है, आप हिंदी से करना चाहते हो, इंग्लिश से करना चाहते हो, अगर आपका 45 नहीं है लेकिन आपका उसमें पोस्ट ग्रेजुएशन है तो आपको यहाँ 5% का छूट मिलता है।
in your percentage. अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं, एस सी एस टी आपका कैटेगरी है, कोई भी स्टेट से अगर आप है एस सी एस टी, यहाँ पे सभी को पाँच परसेंट की रिलैक्सेशन मिलती है, यानी कि आप लोगों को फोर्टी परसेंट पे भी यहाँ पे वैलिड माना जाएगा। तीसरा है PWD कैटेगरी से कोई व्यक्ति है तो उसको भी यहाँ पे फाइव परसेंट की रिलैक्सेशन परसेंटेज में दी जाती है। बस OBC और जनरल वालों को यहाँ पे नहीं दी जाएगी, लेकिन हाँ फोर्टी फाइव आपका टोटल होना चाहिए, ठीक है। फिर बात करते हैं दूसरी एसेंशियल क्वालिफिकेशन है बीएड आपका होना चाहिए, और ये बीएड डिग्री जो है ये आपका फॉर्म फिलिंग से पहले पहले कंप्लीट होना चाहिए, यानी जिस दिन आप फॉर्म फिल कर रहे हैं आठ तीन है तो इससे पहले पहले आपके हाथ में आपकी डिग्री होनी चाहिए। अपीयरिंग candidates यहाँ पे फॉर्म फिल नहीं कर सकते हैं, आप लोगों का डिग्री पूरा होना चाहिए, ठीक है। तो बीएड में आप लोगों का कंप्लीट होना चाहिए। अच्छा, एक क्वेश्चन और आप लोग पूछते हो कि बीएड जो है अगर आप एसएसटी से कर रहे हो तो क्या बीएड में भी वही सब्जेक्ट होना चाहिए, इंग्लिश या किसी और विषय से कर रहे हो तो क्या बीएड में भी लैंग्वेज होना चाहिए? तो ऐसा कुछ नहीं है। आपका बीएड किसी भी, आपने बीएड में कोई भी आपका मेन सब्जेक्ट रहा, कोई भी आपका विषय रहा, ऐसे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपका केवल बीएड है, बीएड अगर है पूरा तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो, ठीक है। तीसरा है वर्किंग नॉलेज ऑफ हिंदी। ये यहाँ पे क्राइटेरिया ऐड किया गया है, working working knowledge of Hindi होना चाहिए सबको। इसका मतलब ये है कि हिंदी आपका आठवीं कक्षा तक आपने पढ़ी होनी चाहिए। कोई भी व्यक्ति है जिसका अप टू एट्थ, कम से कम आठवीं तक अगर आपने हिंदी पढ़ी है या आठवीं से ऊपर तक हिंदी पढ़ी है, दसवीं तक पढ़ी है, तो आप एलिजिबल हो। मतलब कम से कम आठवीं तक हिंदी पढ़ा होना चाहिए। जो व्यक्ति आठवीं तक हिंदी पढ़ा है उसको बोला गया है यहाँ पे कि उसको वर्किंग नॉलेज है हिंदी का, हिंदी का उसको ज्ञान है, ठीक है। तो ये कंडीशन आप लोगों का यहाँ पे मैंडेटरी है कि आ, हिंदी आपका पढ़ा होना चाहिए, आठवीं कक्षा तक आपका कम से कम हिंदी होना चाहिए आपका पढ़ा हुआ विषय, ठीक है। फिर आता है सीटेट का पेपर टू आपका क्वालिफाइड होना चाहिए, जो सीबीएसई कंडक्ट करता है सीटेट। और इस बारी जो सीटेट का एग्जाम जिन लोगों ने दिया है, अगर आपका रिजल्ट फॉर्म फिलिंग से पहले आ जाता है सीटेट का, अगर आप पास हो जाते हैं तो सब लोग यहाँ पे आ, इसमें अप्लाई कर पाएंगे। सीटेट वालों का ये है कि जिसने सीटेट फर्स्ट ईयर में दिया इस बारी, या जो अपीयरिंग में था, जो लास्ट ईयर में था, सेकेंड ईयर में था, कोई भी ईयर में आपने सीटेट दिया होगा, तो अगर आप पास हो जाते हो इस बार दो हज़ार चौबीस वाले सीटेट में, अगर इससे पहले अगर रिजल्ट आ जाता है तो, तो आप लोग यहाँ पे वैलिड माने जाएंगे, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी मार्क्स का एक बार मैं बता देती हूँ। सीटेट मार्क्स को लेकर के है कि अगर if you are from U general category, U R वालों को नाइन्टी नंबर चाहिए, ठीक है, और एस सी एस टी वालों को एटी टू चाहिए। कोई भी अदर स्टेट से है तो एटी टू मार्क्स होना चाहिए आपका सीटेट में। और OBC दिल्ली के हैं तो आपको यहाँ पर एटी टू पे पास माना जाएगा। और अगर आप OBC अदर स्टेट है, ठीक है, यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि हम OBC से हैं और अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं, तो OBC अदर स्टेट वालों को यहाँ पे दिल्ली में यूआर काउंट किया जाता है। आप लोग जनरल में काउंट होंगे और जनरल के अकॉर्डिंग ही आपको 90 अंक लाना है। अगर कोई OBC अदर स्टेट है, उसका 82 नंबर है, तो वो यहाँ पे अप्लाई नहीं कर पाएगा। ये एक कंडीशन है DSSSB के आ, सभी exams में, TGT PGT में, कि जो अदर स्टेट OBC है वो अगर 82 लाया है सीटेट में, उसका बयासी नंबर है, तो यहाँ पे दिल्ली में वो जनरल काउंट होगा और मार्क्स भी उसको 90 ही चाहिए। तो आप लोगों को यहाँ 90 नंबर लाना है अदर स्टेट OBC वालों को। अगर आपका 90 है, 90 से ऊपर है, 60% है, तो आप एलिजिबल हो। अदरवाइज बाकी लोगों का मार्क्स वही है, SC/ST कोई भी स्टेट से आप SC/ST हैं, आपका 82 है, आप दिल्ली में अप्लाई करोगे, आपका वैलिड है, ठीक है। और दिल्ली के OBC जो है, दिल्ली के OBC का मतलब है जिनका, जिनके पास 1993 से पहले का प्रूफ है, रेजिडेंशियल प्रूफ है कि वो दिल्ली में रह रहे हैं, तो वो लोग दिल्ली OBC में आ जाएंगे और उनका भी 82 मार्क्स पे वैलिड सीटेट का मार्क्स माना जाएगा, ठीक है। बस अदर स्टेट वालों का ये है कि आपको 90 नंबर सीटेट में यहाँ लाना ही है अप्लाई करने के लिए यहाँ पे, ठीक है। तो ये हो गया एसेंशियल क्वालिफिकेशन। और आपका पेपर ऑनलाइन होने वाला है सीबीटी मोड, और यहाँ पे जब भी सीबीटी मोड में पेपर होता है तो नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया को अपनाया जाता है, मार्क्स को नॉर्मलाइज किया जाएगा, शिफ्ट में आपके पेपर होते हैं और मीडियम होगा बाईलिंगुअल, यहाँ पे आपका आ, हिंदी इंग्लिश दोनों में आपका पेपर यहाँ पे आएगा। टोटल मार्क्स 200 नंबर का पेपर होगा और यहाँ पे आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा, यानी 120 मिनट। और there is a negative marking, यहाँ पे आपके पेपर में जो आप पेपर करोगे तो वहाँ पे 0.25 की नेगेटिव मार्किंग पाई जाती है, ठीक है। 0.25 की नेगेटिव मार्किंग है, यानी चार क्वेश्चन गलत करेंगे तो आपका एक सही अंक वहाँ पे डिडक्ट कर लिया जाता है। तो ये है आपका पेपर पैटर्न। इस पर मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगी, क्या सब्जेक्ट है, क्या सिलेबस है, क्या पैटर्न है, कैसे करना है, बुक्स क्या है, इसका मैं बहुत जल्दी आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगी, ठीक है। तो ये हो गया essential qualification, I hope clear हो गया होगा। और हाँ, age relaxation की बात करते हैं। एज जो है मेल में यूआर अगर है आप, मेल है तो आपका मैक्सिमम एज बत्तीस है। फीमेल, यहाँ पे फीमेल को आठ साल की रिलैक्सेशन दी गई है, ठीक है। तो फीमेल का जो एज है वो फोर्टी ईयर कर दिया गया है, सभी फीमेल, ऑल कैटेगरी फीमेल, चाहे जनरल हो, एससी हो, एसटी हो, OBC हो, महिलाओं को चालीस वर्ष अधिकतम यहाँ पे दिया गया है छूट। चालीस वर्ष तक अगर आप हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा कोई अगर SC/ST है तो चालीस में पाँच जोड़ दो, है ना। महिला अगर SC/ST है तो पैंतालीस वर्ष, OBC है तो तिरालीस तिरालीस वर्ष जोड़ लीजिए। PWD कोई है तो 10 साल जोड़ लो, आपका 50 साल हो जाएगा। तो यानी कि महिलाओं का अधिकतम उम्र यहाँ पे 40 है और मेल जो है, जितने भी मेल हैं उनका 32 है। बाकी कैटेगरी वाइज आप रिलैक्सेशन जोड़ लो इसके साथ, इस इसमें ही आप जोड़ लीजिए। पाँच साल की relaxation S C S S T सभी को दी जाएगी, चाहे कोई भी स्टेट के एस सी एस टी है, कहीं से भी आप भर रहे हो, आपको रिलैक्सेशन मिलेगी। OBC दिल्ली के है तो तीन साल की age relaxation है, OBC अदर स्टेट है तो कोई रिलैक्सेशन नहीं है, आपका जनरल में आप आएंगे। और PWD है तो दस साल, इसी तरह से आप जोड़ लीजिए, ठीक है। तो ये हो गया एज को लेकर के, और महिलाओं की उम्र को लेकर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन था, तो अभी फाइनल हो गया है कि फोर्टी ईयर्स है मैक्सिमम एज फॉर गर्ल्स। अब बात करते हैं subject combination for TGT SST and TGT natural science, जिसमें बहुत कंफ्यूजन आप लोगों को है। सबसे पहले देखो, एसएसटी से अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो पहली बात, जो नया रिक्रूटमेंट रूल आया उसके अकॉर्डिंग ये बोला गया था कि आप लोगों का कोई भी एक विषय दो साल पढ़ा होना चाहिए, सिंपल, कोई कॉम्बिनेशन यहाँ पे इस बारी नहीं बोला गया है। और आप लोग अगर नोटिफिकेशन देखेंगे तो वहाँ पे मेन सब्जेक्ट लिखा हुआ है और यहाँ पे स्लैश करके आपका दिया हुआ है। तो मेन सब्जेक्ट का मतलब होता है कि कोई भी एक विषय, ठीक है, एनी वन, कोई भी एक सब्जेक्ट अगर इनमें से आपका पढ़ा है आपने दो साल अपने ग्रेजुएशन में, तो आप यहाँ पे एसएसटी के लिए अप्लाई कर सकते हो। जैसे history, polity, economics, business studies, sociology, geography and psychology, इनमें से कोई एक, जैसे मान लो मैं अप्लाई करना चाहती हूँ और मैंने अपने ग्रेजुएशन में हिस्ट्री पढ़ी है, हिस्ट्री मैंने दो साल पढ़ी है, बाकी मैंने कोई भी विषय नहीं पढ़ा है, फिर भी मैं अप्लाई कर सकती हूँ। मेरा बस 45% यहाँ होना चाहिए और कोई भी एक साल एक विषय दो साल आपका ग्रेजुएशन में होना चाहिए। इनमें से कोई भी, कोई कॉम्बिनेशन नहीं है कि हिस्ट्री के साथ पॉलिटी चाहिए, पॉलिटी के साथ इकोनॉमिक्स चाहिए, ये क्राइटेरिया यहाँ पे नहीं बोला गया है, ठीक है। तो आप अप्लाई कर सकते हो। दूसरा है TGT नेचुरल साइंस, जो लोग फिजिकल साइंस या नेचुरल साइंस से अप्लाई करना चाहते हैं उनका सब्जेक्ट क्या है, physics, chemistry, biology, zoology and botany. इनमें से कोई भी एक सब्जेक्ट, कोई भी एक विषय, any one, if you have studied for two years then you are eligible for TGT natural science. So इनमें से कोई भी एक सब्जेक्ट आपने अपने ग्रेजुएशन में, या आप कोई भी चीज़ ऑनर्स कर रहे थे, आप कोई एडिशनल आपने पढ़ा, इसको दो साल होना चाहिए बस, आप लोग यहाँ पे एलिजिबल हैं। इसी के साथ TGT मैथ है तो मैथ्स चाहे ऑनर्स हो, चाहे आपने कोई और कोर्स किया जहां आपने मैथ्स पढ़ी, तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आपका ऑनर्स ही चाहिए यहाँ पे, तो maths as a main subject आपका होना चाहिए। दो साल आपने अगर पढ़ा है ग्रेजुएशन में एज अ मेन, तो आप मैथ्स के लिए अप्लाई कर सकते हो। इंग्लिश का भी वही है, चाहे ऑनर्स किया हो, चाहे इंग्लिश आपका प्रोग्राम कोर्स में था या ऑनर्स किया आपने कहीं पे भी, आपका इंग्लिश था, दो साल आपने मेन सब्जेक्ट की तरह उसको पढ़ा, तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया एसएसटी और नेचुरल साइंस को लेके ज़्यादा आप लोग का कन्फ्यूजन था यहाँ पे। आई होप कि क्लियर हो गया होगा। आपका कोई भी एक विषय आपका एटलीस्ट टू इयर्स आपने पढ़ा हो अपने ग्रेजुएशन के दौरान तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि उस सब्जेक्ट में आपका 45 चाहिए, 45 मीन्स कि आपका एग्रीगेट टोटल चाहिए, ठीक है, कोई स्पेसिफिक नहीं बोला गया है। और बीएड आपका किसी भी, आपने किसी भी उससे बीएड किया है, कोई भी आपका है रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से आपने बीएड किया है, ज़रूरी नहीं है कि बीएड अगर आपने साइंस से, से किया है तो एसएसटी में आपको साइंस एसएसटी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। सो आई होप कि ये सारी क्लैरिटी आप लोगों को हो गई होगी अबाउट द एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और द सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन। एंड um, एक अलग से वीडियो मैं बनाऊंगी for your exam pattern, and if you have anything in your mind then let me know. उस पर मैं कोशिश करूंगी कि आप लोगों को एक डिटेल वीडियो में प्रोवाइड कर सकूं। और अपकमिंग जो वीडियोज़ आएंगी मेरे चैनल पे, जो आप मुझे आगे देखेंगे चैनल पे, अगर आप पहली बार मुझे देख रहे हैं तो DSSSB oriented classes मैं वहाँ पे लेके आने वाली हूँ, तो आप लोग जुड़ सकते हैं मेरे चैनल से फॉर अपकमिंग प्रिपरेशन। और कोई भी डाउट है तो लेट मी नो, एंड मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.